मुझा पराटे बना रहे हैं इसको फटापट नाशता दे दिए अश्रप रेश के नादों के बेटके नाशता कर रहा है नाशता कर दे है उसको फटापट रर्वी भी जाना है तो मैं नाशिता धे दी हूँ अब ये जल्दी जल्दी खाएगे तो अच्छा है चलो अब इसके पपा भी नहाने गए बात्रूम में तो वो भी फ्रेश हो कि आ जाए तो उनको भी फटाफट नाश्ता दे देंगे तो अभी नाश्ता वगेरा सब हो गया हमारा मश्रफ के टिफिंग की तैयारी करेंगे तो आज हम अश्रफ को एग रोल देंगे मेरे स्टाइल में तो देखे रात का दूद था तो पूरा दूद पढ़ गया और अभी दूद गरम करने रखी तो अभी थोड़ा दूद गिर अब इसको बात में साफ करेंगे परेदे हम अश्रफ के टिफिंग की तैयारी कर लेते तो तो यह देखे रोटी को हम थोड़ा कच्चा पका सेखेंगे यह देख सकते गई इसको अभी हम थोड़ा क्या बोलते ज्यादा नहीं सेखेंगे इसको निकाल देंगे इस तरह एक चमच घी लेंगे इसको ऐसा करेंगे डालेंगे तवगे पर फोरण रोटी डाल देंगे और इसको ऐसा हिलाएंगे और हमें एक चमच घी इसमें भी डालेंगे रोटी के उपर वैसे तो इसकी स्कूल में वेजी चलता है नॉन्वेज नह तो इसको साधा अंडा रोटी नहीं दे सकती, इसलिए यह मेरे स्टाइल से इसको अंडा रोटी दे रही हूँ, कि वो बच्चे अंडा रोटी भी खा लेगा, और किसी को मालूम भी नहीं पड़ेगा इसको हमेरे सिलो फ्रेम में रख लेंगे, यह तो नीचे से रोटी पुरी भी हो जाएगा इसको चारो तरफ पहला लेंगे, इस तरफ इसको भी हम पलट देंगे, ऐसा अपना मेउनी जाएट करेंगे और इसको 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 मिख्स कर देंगे तोल टादूंगे पडिए थोड़ा तीका लेता है और इसके उपर हम पीषार कर देंगे यह वाली ची षे उपर एड़ कर दूँगे तरफ इसको इसको एड़ कर दूँगे और यह वाली ची उपर सद्के डाल दूँगे तो आप दे सकते हैं मैंने पूरा चीज डाल दी हूं और हेसको ओन करके इसको थोड़ा सा ऐसा हग पलट देंगे कि इतना मेल्ड हो गया है अब इसको हम सिल्वर पेपर में निकाल देंगे और इसको में सब्सक्राइब कर दिंगे अश्रादा गड़ा ही है कि अच्छाइब करें पर देंगे हैं तो यह अच्छाइब कर दो देखेंगे अब भी अश्रफ आ रहा है तो अश्रफ को एक रोटी खिला के भेशते हैं लोग तो इसमें नुटेला लगा दूंगी रोटी में तो फटापट खा लेगा उसको नुटेला भी बहुत पसंद है तो वह आने ही वाला है बारा बजने वाले है मेरे हस्बेंट गए उसको लेने इसके रोटागी आपीस को ये खिला दूंगे अश्रफ की टिखिन रड़ी है अच पुरूट में अश्रफ को बनाना दाल देते हैं पर बनेनों का जाएं इसको पुछाएं अब इसका टेंड रड़ी है अधार बेले और अधार ने आए आपीस नियू बेक लाए टाइम भी नियुआ है और अश्रफ ने नियू बेक तोड़ दिया तो इसके पापा वो बेग बना रहे थे और अश्रफ पुराना बेग स्कूल लेकर जा रहा था है लो गाइस तो अभी अश्रफ को हमने भेज दिये इसकोल में उसका सारा किपीड वगेरा सब लेकर वो इसकोल में चला जिया है जड़ने इसके पापा चोड़ने चलेंगा है लेने भी यए जाते हैं मेनी जाती वो इधर एक्चली के से हिसे इनका इधर ही काम रहता तो वह चले जाते है छोड़ने और जाना तूर काम रहेगा तो घ्र में पुरा आदा काम हो गया अपना बागी अब आदा काम और वाकी है और घर की हालत पी देख सकते हैं पुरा घर को साफ वाव सब करने का है चलो गाइस और अभी हम खाने में कुछ सिंपल ही बना रहे हैं क्योंकि रोज गोश्ट खाखा कि हम लोग सब कंट काल गए गाज में ख अब अब देख लिये और अभी मेने घर में तफाइगा यह देखें अभी घर की सफाई नहीं करिए चलो अब है कि इसले के चलते हैं भिंड़ी मेरी हो गया तो इसको बन कर देंगे और अब यह तपेली रखे हैं तो आप देख सकते हैं यह मलाई आज हम बनाएंगे गी यह देखें मैंने यह मलाई को मैं कैसे मेरा हमारी दर एक्छिली बहस का दूद आता है कोकुल तो उसमें मलाई बहुत रहती तो मैं इसको मेरी एक मेरे मेरे मालाई की नंहें मै। जबाए मेरे मेरे इस तरह और इसको हम पीस लेंगे वैसे तो मैं दाल गोटनी से भी कर लेती हूं लेकिन मुझे यह एजी लगता है करना तो इसमें हो जाता है फटा-फट चलो अब इसको पीस के लेकर आते एक्षिली मेरा देख के इधर का स्विच एकदम खराब है तो मुझे ना होल में जा पकड़ी हो रहा है पकड़ाया भी क्योंकि मैंने एक हासे मुबाइल पकड़ी थी तो मैंने इस टेन नहीं रखी थी तो पूरा इधर देख सकता पूरा घीला था इसके लिए मैंने फटा-फट मिकसर में पीस के सब अपना छाज का पानी वानी सब निकाल के मैंने उसको ए एक्दम घी बन जाएगा लाश्ट में तो ऐसा अपना घी ऐसा बोईल होता रहेगा और इसको हम सिलो फ्लेम में ही रखके पकाएंगे और यह पक पके लाश्ट में तेल छोड़ता है उसी कोई घी वो लेंगे वही गी रेता है तो आप देख सकते हैं पानी दर बोईल कर व्य आज कड़ी बनाती तो भार से लेती हूँ तो यह देख सकते पानी हमारा हो गया है दरम अब इसमें टारिक नहीं डाल सकते क्योंकि यह वह हो जाएगा पिलास्टिक है तो वो पिलास्टिक पूरी कल जाएगी तो इसके अंदर हम पहले साधा पानी डालेंगे आप तो इसको पेले से ही रेडी रखना पड़ता है अब थोड़ा मीडिया में पानी इसका तो जाता है तो अभी वैसे भी मोशी आने वाली है इसके लिए मैंने फटा-फट करी थी कि यह सब गंदेगी यह जो गंदा हुआ है किचन वगेरा जल्दी साफ हो जाएगा नितों मैं गी बनाती हूं तो शाम में फिर मुझे करना परता था यह सब चिकट पूरे चिकने बड़तन वगेरा सब मुझे फिस होना परता था इसके लिए मैंने मोशी के आने से पहले फटा-फट कर दी इसलिए मैंने ज्यादा वीडियो शूट नहीं करी अब इसका टेंशन नहीं ह अब यह पकता रहेगा पकता रहेगा अपना और यह घी बनता जाएगा तो अब इसको हम गाइस फिर मिलते इंशाल्ला घी बनता रहेगा तो हम जरूर आपको बताएंगे और हमारे ब्लोग में बने रहिए और हमारे अगर यह आज का ब्लोग आपको पसंद आएगा तो प राई और कड़ी पता डालेंगे सोरी राई नहीं जीरा और कड़ी पता इसमें डाल देंगे ये इसको थोड़ा पास्ट रखेंगे अब इसको हम इसमें यट करते हैं ये देखिए राईता हमारा रेडी एक्दम सिंपल तरीके से बना है और इसको हम ऐसे भी खा सकते हैं और रोटी के साथ भी खा सकते हैं रोटी के साथ अधा अच्छा लगता है ये देखिए और अब इसलीम भी आ गए है नमास पढ़कर तो हम फटापट खाना रखें देखिए बिंदी और राइता आज हमारा इस सिंपल हीड हो है लंच क्योंकि गोश वर्ष सब खाते हम दो कंटाल गए तो अब हम सिंपल ही खाना चलो गाईस और देख सकते हैं अब आप पील अपन उदर से तो यलो कलर का ऐसा कुछ दिख रहा है ना जी बन रहा है इसको तो सिलों में रख देंगे और देखेंगे बाद में इस शाम तक बने गई यह तो पक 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 चलो फटा फट खाना लगा जेते हैं चलो मिलते हैं खाना खाने के बाद यह देखें इस मॉशी पूरा साफ आफ करके चले गई है ऑदी आप देख सकते हैं कि हमारा पक रहा है इस चलो गौइँ इसको और सब्सक्राइब कर देंगे वह यह अपना पकता रहेगा इसको हम तिलो क्या बहुते पर यहां सिरो फ्लेम में रख देंगे और यह पकता लेगा बीबी इसको एक तो घंटे लगेंगे तो जब तक हम कि अ कि मर्यम तो सो गई और अब हम भी सो जाएंगे अब कि पूरा घर को साफ कर दिया मर्यम वो गई और हमारे दुफेर का खाना भी हो गए है दुफेर का खाना वाना घ़के सब हो हो गया है अब ही साड़ी तीन बज़रे तो अब हम भी थोड़ा सिजह आती हूं मेबी या फिर Sni तो सोंगी नहीं तो वीडियो कुछ भी मतलब तेल बननने में आ रह एंगे हा गी इसको हम भीगा देंगे और इसको 100% मोटी तो दोईगी नहीं इसको मेरको ही दोना पड़ेगा और इसको यह माव मेवा इसका चावल से यह निकला है इसका क्या माली जातों बनता है लेकिन मुझे नहीं आता इतले में खेज़ दियो और यह हमारा घ्री एक मैं देखेगा इस हमारा जो बन जा है यह आदा जपा दना है कमसे कम अशाला आदा किलो तो दना ही होगा इसका प्योर भी है और इसमेल भी माशाला बहुत अच्छी आ रही है यह यह कंशाल्ला नेस्ट ब्लोग हम बहुत जल्दी बनाएंगे और आगर आपको हमारा यह ब्लोग को अगो पसंद आया हो तो प्लीज लाइट शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए और मेते हैं इंशाल्ला नेस लोग में जबते सुझी अलावी यह ब्लीज लाइट बिल्लावी जरूर कीजिए यह ब्लीज लाइट झाल झाल